है कि मैं हेलो फैन्ट के सब्सक्राइब वेखे और यूट्योब चैनल कैसे हैं आप आप लोग चलिएंगे एक ही बीडियो में इसना प्लोग का डाउट है वह एक ही वीडियो में सारा किलियर हो जाएगी तो सुरू से अंतक आप लोग बने रहे एक डाउट आप का क्लियर कर जाने वाला है और निव वेकेंसी कपता है इसी वीडियो में सारा हम आप लोग को न्यूज दे देने वाले हैं और एक अथेंटिक न्यूजर की फालतु हो जनकारी मिलती है तभी मैं कोई वीडियो बनाता है लास्ट वीडियो में एक एक जनकारी आप लोग के साथ सेयर करते हैं तो बात किज़ा 8415 रिजल्ट के बारे में तो आप लोग का जैसा कि मैंने बताया था कि इस कोटनी का काम जो है न वो चल रहा है और आप लोग को हो गया है थर्द राउंड का कमपलीट हो जागा आप लोग को मंगलवार को फुड़ा मतलब 28 जून है मंगलवार उस दिन आप लोग का फुड़ा रुप से कमपलीट हो जागा इस कोटनी का था और बात की जाए कि मैरिट कब आएगी उसके बाद अगर देखा जाए प्रि तो रिजल्ट 12 एप्रिल को इनाउजद कर दिया गया था तो उसी अंतार्या से अगर हम देखे इसका 28 जून को मैरिट 28 जून को आप लोग का इसको उपनी खतम हो रहा है तो उसके साब से देखे तो आप लोग चार दिन बाद मतलब 2 जुलाई को मैरिट आना चाहिए ऐसे तो यह होना चाहिए लेकिन यह एक रिजन नहीं है कि दो जुलाई को ही मैरिट आ जाएगा क्योंकि देखे पासिंग आउट प्रेट पर भी CSB से ठीकी हुई है कि जब तक पासिंग आउट प्रेट खतम नहीं हो जाता यह लोग को मैरिट नहीं देने का उन लोग का इ अहीं कि जहां खतम भी होगया और पासिंग आउट लगवाद चाल पाछ जगए खतम हो गया बहुत देजी से हो रा है हर रोज दन एक सेंटर पर पासिंग आउट प्रेट भी हो रहा मतलब ज्यादा से जादा 10 जुलाई तक पासिंग आ प्रेट चलेंगा 10 पहले भी आ सकता है मतलब 10 जुलाई के आसपास ही आप आने की चांस लग रहें। इसी के आसपास आप लोग प्लोग की मैरित आएगे। तो मैरित 10 जुलाई के आसपास आप लोग देखिएगा, देखेगा समय अंतराल में आएगे। वही बात कि चाहिए कत्व कि हेज़ा सवंपंदले का कितना जा सकता तो कुछ वह से ज़्यक्ट करने जाएगा अब पहले बंच चुकंप यहां जगा से बहुत सारी और मतलब लिया है अच्छे चैनल को और वोटिंग भी करवाया है उसके जरीए मैंने ये बनाया गया है तो आप विश्वास कर सकते हैं प्रिफियर कटप को ही देखा गया है और बहुत चीज़ देखकर मैंने ये कटप बनाया धूब भी पहुत ज़्यादा था और मैं खुद इस बार दोर वेगरा सब किया हूं सब पास कर रहा हूं मेरा भी मैरिट का इंतिजार है तो आप लोग की तरह मैं भी इंतिजार कर रहा हूं तो देखते हैं क्या होता है किसका मैरिट आता है किसका नहीं उमीद सब का मेरिट बने मेरे मैं तो यहीं गौट से चाहूंगा बात की जाए अगर देखें तो कि फायर्मेंट के भी वेकेंसी के बहुत लोगों की इंतेजार की कब तक मेरिट इसका रिजल्ट आगी क्योंकि 27 मार्च को ही इसका इकजाम हुआ था लगफद तीन महीना होने चला है तो मतलब जेनरली देखा जाए तो CSBC तीन महीने में रिजल्ट दे देता है तो तीन महीना होने वाला है मेभी साथ मेरिट आजाए पांक से दस जुलाई के बीच में इसका भी मेरिट रिजल्ट आने का बहुत बहुत चैंस है पांक से दस जुलाई के अंदर में अप लोग का इसका रिजल्ट आने को आजाए पाइर्मेंट का एकनियूद दिया है वर यह उपर नहीं देख लिए और इस सब्सक्करण परकी कि जाने हो भागया और बिहार पूलिस के भी आएगी तो कब तक आएगी तो आप लोग की वेकेंसि जो है न यह अगस्थ में देखनों को मिलेगी कब मिले को दिखनों को तो अगस्थ में देखनों को मिलेगी लगभग बाई-13几के आसपास दरोगा की मेकेंसी आएगी और वही बात ज़ुक्त की दियां की तो 12,000 के आसपास बियां की मेकेंसी आएगी तो आप लोगा आस उमीद करता हो एक एक डाउट किलियर करने की कोशी किया होंगा मैं तो कैसा लगा आप लोगा वीडियो यह अच्छा लगा हो तर लाइक सेर और सब्सक्राइब करना ना भूले चैनल को आप लोग की सपोर्ट की जड़ात है ऐसे ही वीडियो हम लाते रहेंगे आप लोग के लिए पस आप लोग के सपोर्ट बनाए रखिए जैसे भी और भी अफडेट आती है कल साथ आपना जाओंगा तो CSBC के जो जहां स्कूटनी का काम चल रहा है वहां जाने का कोसिस करूंगा कुछ भी इंफर्मेशन बिले तो वीडियो के जगई आप लोग को चरूर दूंगा तब तक के लिए धन्यवाद ऐसे ही वीडियो को प्यार देते रहेंगे